Hi everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So if you remember, अगर आपको याद होगा तो मेरी पिछली वीडियोस में हमने एडिशन किया था one digit, two digit, three digit addition, जिसमें हमें एक्स्ट्रा बीड्स की ज़रूरत नहीं थी, यानी कि जितनी बीड्स हमारे पास हैं ऑलरेडी एबेकस में उतनी ही बीड्स को हमने यूज़ करके एडिशन किया था। मैं एक छोटा सा रिवीजन अगर करूँ तो supposingly this is two, two plus one, two में हमने वन प्लस कर दिया, मेरे पास वन बीड एक्स्ट्रा है already, two plus one is three. This is the type of addition till now which we have done. अभी तक हमने ये वाला एडिशन किया है। But if you must have been wondering, आप लोग सोच रहे होंगे कि हमारे पास यहाँ पे लोअर बीड्स तो सिर्फ चार है और अपर बीड की वैल्यू फाइव है, तो अगर मुझे सपोजिंगली टू प्लस थ्री करना है तो हम कैसे करेंगे? यहाँ मैं टू अगर ले लूँ तो मेरे पास थ्री बीड्स तो और प्लस करने के लिए है ही नहीं। सपोजिंगली मुझे फोर प्लस वन करना है, कैसे करेंगे? फोर बीड्स ले लिया लेकिन वन बीड नहीं है मेरे पास। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एबेकस के लिए, एबेकस में हमारे पास है स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला। इस फॉर्मूले को हम, आ, मैं बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं बनाऊंगी आपके लिए, बहुत आसान लैंग्वेज में और सिंपल लैंग्वेज में सिखाने की कोशिश करूँगी। घबराना नहीं है फॉर्मूला नाम सुन के बिल्कुल भी। तो स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला कहता है कि जो हमारे पास नंबर्स हैं जो हमें ऐड करने हैं उसको हम फाइव तक काउंटिंग कैसे बना सकते हैं। I take one example. One का स्मॉल फ्रेंड फोर होगा। ये सिर्फ याद करने का तरीका है, मैं आपको सिर्फ वो बता रही हूँ। तो आप मन में ये सोच सकते हो कि वन को फाइव तक ले जाने के लिए मुझे और कितने बीड्स चाहिए। वन को फाइव बनाने के लिए मुझे फोर बीड्स चाहिए, इसीलिए कहते हैं कि फोर वन का स्मॉल फ्रेंड है। टू का स्मॉल फ्रेंड क्या हो जाएगा फिर? टू को फाइव तक ले जाने के लिए या टू को फाइव बनाने के लिए मुझे थ्री और चाहिए, तो टू का स्मॉल फ्रेंड हो गया थ्री। थ्री का स्मॉल फ्रेंड क्या हो जाएगा? थ्री का स्मॉल फ्रेंड बन जाएगा टू। यानी कि आप ये सोच सकते हो मन में कि मेरे पास ऑलरेडी थ्री है, थ्री को फाइव बनाने के लिए मुझे और कितने चाहिए? थ्री को फाइव बनाने के लिए मुझे टू चाहिए, तो थ्री का स्मॉल फ्रेंड बन गया टू। और फोर का स्मॉल फ्रेंड क्या होगा? फोर को फाइव तक ले जाने के लिए या फोर नंबर को फाइव बनाने के लिए मुझे और एक चाहिए सिर्फ, तो फोर का स्मॉल फ्रेंड हो गया वन। सिर्फ इतना सा ही है ये स्मॉल फ्रेंड, और इसी को हम यूज़ करके आज हम सिंपल एडिशन सीखेंगे। तो ये था स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला, लेकिन इस स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला को यूज़ कैसे करना है एडिशन करते वक्त, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो वो हम जान लेते हैं कैसे करना है। तो हम आ रहे हैं वापस हमारे क्वेश्चन पे। मैंने एक क्वेश्चन जो लिखा था, Two plus three, two beads में थ्री बीड्स प्लस करना है तो हम पहले यहाँ टू ले रहे हैं वंस प्लेस पे, वन एंड टू। अब मुझे उसमें थ्री प्लस करना है, लेकिन मेरे पास थ्री बीड्स तो है ही नहीं। तो अब मैंने जो फॉर्मूला यहाँ लिखा था वो मैं आपको दिखा रही हूँ। प्लस थ्री करने के लिए हम क्या करेंगे, थ्री का स्मॉल फ्रेंड होता है टू, प्लस थ्री करने के लिए मैंने यहाँ पे और डिटेल में लिखा है यहाँ पे बॉक्स में, इसीलिए आप लोगों के लिए ताकि ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। प्लस थ्री करने के लिए हम क्या करेंगे, plus five bead minus two bead, यानी कि प्लस फाइव करेंगे ब्लू बीड नीचे प्लस फाइव और minus two beads, two beads को नीचे। अब आंसर की पे अगर आप ध्यान से देखो तो आर आंसर is five, जो कि यहाँ पे आंसर आना चाहिए फाइव। तो इसके साथ साथ और एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं, फोर प्लस टू। तो फोर में प्लस टू करेंगे हम। सबसे पहले हम ले रहे हैं वंस प्लेस पर फोर, वन टू थ्री फोर। अब उसमें हमें टू प्लस करना है, लेकिन टू बीड्स तो मेरे पास है ही नहीं, तो हम स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला की हेल्प लेंगे। प्लस टू करना है तो प्लस टू के लिए हम देख रहे हैं हमें क्या करना है। प्लस टू का स्मॉल फ्रेंड होता है थ्री, उस थ्री को यूज़ कैसे करना है, उस थ्री को यूज़ करना है इस तरीके से। कैसे करना है, प्लस फाइव माइनस थ्री। तो हम पहले प्लस फाइव कर रहे हैं, प्लस फाइव करने के लिए ब्लू बीड या अपर बीड नीचे लेकर आएंगे आंसर की की तरफ, और उसमें से माइनस थ्री, माइनस थ्री करने के लिए थ्री बीड्स को हम नीचे लेकर आएंगे। तो हम अब अपना आंसर अगर चेक करें वंस प्लेस पर five and six, so four plus two is six. इसके साथ साथ और एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं, last question, three plus four. Answer की पे ज़ीरो है अभी फ़िलहाल, थ्री में हमें प्लस करना है फोर, तो हम पहले थ्री लेंगे वंस प्लेस पर, वन टू थ्री, थ्री ले लिया। तो देखा अभी हमारे पास फोर बीड्स और एक्स्ट्रा है ही नहीं, तो हम प्लस फोर के लिए क्या यूज़ करेंगे, प्लस फोर का स्मॉल फ्रेंड होता है वन, प्लस फोर हमें और कैसे मिल सकता है, आप मन में ये सोच सकते हो कि प्लस फोर मुझे कैसे मिले। प्लस फोर हमें फाइव माइनस वन करके मिल सकता है, प्लस फाइव माइनस वन, तो वही हम एबेकस में करेंगे। प्लस फाइव करेंगे पहले, प्लस फाइव करने के लिए ब्लू बीड नीचे और माइनस वन करने के लिए एक लोअर बीड कम कर दिया। तो अब उसमें आंसर हम पढ़ेंगे, हमारा आंसर ठीक है कि नहीं, five six seven, so three plus four is seven. आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये स्मॉल फ्रेंड्स फार्मूला समझ आया है, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं वो आपके सारे डाउट्स क्लैरिफाई ज़रूर करूंगी। और अभी एबेकस की जस्ट शुरुआत ही हुई है, बहुत कुछ है एबेकस में सीखने के लिए, तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहें मेरे आने वाली वीडियोस में।